आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ बोला है कि the most stable carbocation among the following is, सबसे ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन इनमें से कौन सा है। देखो यहाँ पे हमें बात की गई है किसकी, कार्बोकैटायन की। तो अगर मैं बात करूँ कार्बोकैटायन हमारा क्या होता है, तो जो कार्बोकैटायन होते हैं हमारे, वो हमारे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज़ होते हैं। वो हमारे क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज़ होती है, मतलब कि इनके पास क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की कमी होती है। ठीक है, अब देखो, अब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज़ में हम कैसे देखेंगे स्टेबिलिटी। जो भी ग्रुप ऐसे लगे होंगे जो क्या कर रहा होगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करेगा, जो आपका क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करेगा, वो इसकी स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा। वो क्या करेगा, स्टेबिलिटी को इंक्रीज करेगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पे हमारा क्या है, आपको कौन सी स्पीशीज दी है, बेसिकली एक कार्बन है, एक मिथाइल ग्रुप यहाँ पे गिवन है, और इसमें हमें एक हाइड्रोजन यहाँ पे गिवन है और एक हाइड्रोजन यहाँ पे गिवन है। अब इसके ऊपर पॉजिटिव है, तो यानी कि ये एक क्या है, कार्बोकैटायन है। अब अगर हम इलेक्ट्रॉन्स देखें तो यहाँ पे one two three four five six, तो यहाँ पे आपको एक ये इस तरीके से दिखाया है कि ये आपका अबव द प्लेन है और ये हमारा बिलो द प्लेन है। तो इन कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स है, सिक्स इलेक्ट्रॉन है, यानी कि ये क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। ये हमारी क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। अब वही चीज़ हमें इन सभी में देखनी है कि हमारा किस में ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है, यानी कि कहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाले ग्रुप लगे हुए हैं। तो इसमें अगर आप देखो तो आपका एक मिथाइल है, इस वाले कंपाउंड में देखो तो आपके दो मिथाइल ग्रुप है, अगर इसमें आप देखो तो आपके तीन मिथाइल ग्रुप है, और यहाँ अगर आप देखो तो आपके तीनों ही हाइड्रोजन है, एक भी मिथाइल ग्रुप नहीं है। तो देखो बेसिकली क्या होता है कि ये एक मिथाइल हो गया, यहाँ पे आपके दो मिथाइल हो गए, यहाँ पे हमारे तीन मिथाइल हो गए और यहाँ एक भी मिथाइल नहीं है। ठीक है, तो क्या है, जो सी एच थ्री ग्रुप होते हैं वो हमारे क्या करते हैं, जो सी एच थ्री ग्रुप है वो अपना इंडक्टिव इफेक्ट लगाते हैं। बेसिकली वो अपना प्लस आई शो करते हैं और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाते हैं। वो क्या करते हैं, इंडक्टिव इफेक्ट लगाते हैं, यानी कि प्लस आई इफेक्ट शो करते हैं, और वो हमारा क्या करते हैं, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करते हैं। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। प्लस आई लगा के क्या करता है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाता है, तो यानी कि ये उसको स्टेबल करेगा। तो जितने ज़्यादा आपके क्या लगे होंगे, सी एच थ्री ग्रुप लगे होंगे, जितने ज़्यादा आपके सी एच थ्री ग्रुप लगेंगे उतनी ही आपकी क्या होगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी, यानी कि आपकी स्टेबिलिटी उतनी ही बढ़ेगी। तो जो कंपाउंड थ्री है उसमें तीन मिथाइल ग्रुप है, तो यानी कि सबसे ज़्यादा प्लस आई लगाएंगे तो ये आपका सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा। तो जो ऑप्शन थ्री है वो हमारा राइट आंसर होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।